नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रत्ना और स्वागत है आपका मेरी किचन में। गजक एक ऐसी मिठाई है जो सर्दियों में हर किसी का फेवरेट होता है। वैसे तो ये गजक तिल और मावे से तैयार किया जाता है, लेकिन आज हम इसे तिल और मिल्क पाउडर से बनाकर रेडी करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। ये एक कटोरी सफ़ेद तिल लिया है हमने और ये पूरी ऊपर तक भरी हुई है, वेट में 100 ग्राम है ये। पिसी हुई चीनी लेंगे, इसी कटोरी से हमने नापा है चीनी को और ये हल्का सा खाली है भरने में, थोड़ा सा ज़रा सा, और वेट में 100 ग्राम है ये भी। मिल्क पाउडर लेंगे तीन से चार टेबलस्पून, लेकिन मिल्क पाउडर की जगह आप मावा यानी खोआ भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पर मिल्क पाउडर ले रही हूँ। इसके बाद घी लेंगे टू टेबलस्पून, इलायची की पाउडर लेंगे हाफ टी स्पून। अब हम सबसे पहले तिल को भूनकर रेडी कर लेंगे। तो कढ़ाई हमारी बहुत अच्छी तरह से गर्म हो चुकी है। अब इसमें हम डालेंगे तिल को। गैस का फ्लेम हाई टू मीडियम रखेंगे और इसे इसी तरह से भूनते रहेंगे। बस इसका कलर हल्का चेंज हो जाए और ये हल्का हल्का फूल सा जाता है जब ये भूनकर रेडी हो जाए तो। कढ़ाई या फिर पैन आपका अगर खूब अच्छी तरह से गर्म है तो फिर एक से डेढ़ मिनट लगते हैं इसे भूनने में। मैं इसे डेढ़ मिनट से भून रही हूँ। हल्का कलर चेंज हो गया है इसका। मैं कोशिश करती हूँ आपको दिखाने की। ये देखिए, ये फूल सा गया है हल्का हल्का। अब हम क्या करेंगे, गैस को बंद कर देंगे। ये रेडी हो गया है भूनकर। ज़्यादा नहीं हमें इसे भूनना है और इसे ठंडा होने के लिए किसी प्लेट में निकाल कर रख लेंगे और करीब दो मिनट तक इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं, तब तक ठंडा हो जाएगा। दो मिनट के बाद ये ठंडा हो चुका है तिल। अब हम क्या करेंगे कि एक मिक्सी का जार लेंगे, उसमें इस तिल को डालेंगे। हमें इसे हल्का चलाकर दरदरा करना है। तो एक बार हम मिक्सी को घुमाएंगे, चलाएंगे और बस ये रेडी हो जाएगा। ये देखिए, मैंने इसे कर लिया दरदरा। मैं दिखाती हूँ आपको कि किस तरह का हमें करना है। ये देखिए, कुछ कुछ दाने हैं जो दिख रहे हैं साबुत तिल के, बाकी सभी दरदरे हो गए हैं। इस तरह दरदरा कर लेने से गजक का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब हम क्या करेंगे, एक कढ़ाई में या पैन में ये मिल्क पाउडर डालेंगे और इसमें चम्मच से नापकर तीन से चार टेबलस्पून पानी डालेंगे। पानी हमें इतना ही डालना है जो कि मिल्क पाउडर है अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाए और गाढ़ा बन जाए। गैस का फ्लेम रखेंगे मीडियम टू लो और इसमें अब हम वन टेबलस्पून घी डालेंगे और इसे भी मिल्क पाउडर के साथ मिक्स कर लेते हैं। इस तरह से चलाकर थोड़ा सा हम इसे चला लेते हैं ताकि पानी है वो सूख जाए हल्का सा। और फिर इसमें हम ऐड करेंगे ये पिसी हुई चीनी। चीनी डालकर हम गैस फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और लो गैस फ्लेम पे ही हम चीनी को अच्छी तरह से पिघलने देंगे। फिर गैस को हम मीडियम करेंगे और फिर मीडियम फ्लेम पर हम इसे दो से ढाई मिनट तक पकाएंगे ताकि चाशनी जो है वो अच्छी तरह से हमारी रेडी हो जाए। इसमें अब इलायची की पाउडर भी डाल देते हैं।
और इसे भी मिक्स कर लेते हैं और इसे दो से ढाई मिनट तक पकाएंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखें। करीब डेढ़ मिनट हो चुके हैं और ये इतना गाढ़ा हो गया है, लेकिन हम इसे एक मिनट करीब और पकाएंगे। थोड़ी सी गाढ़ी चाशनी हमारी और हो जाए। एक मिनट और मीडियम फ्लेम पर पकाने के बाद ये चाशनी हमारी हो चुकी है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे ये दरदरा किया हुआ तिल। एक ही बार नहीं डालेंगे, इससे हमें अंदाज़ा रहेगा कि कितना हमें इसमें और मिक्स करना है। नहीं तो एक ही बार डालने से क्या होगा कि हो सकता है ये पूरी तरह से सूख जाए, फिर बनाने में आपको परेशानी होगी। तो थोड़ा-थोड़ा करके ही इसमें डालें, क्योंकि ये सोखता भी है चाशनी को, दरदरा किया हुआ है ना इसलिए। तो इसलिए हमने इसे थोड़ा-थोड़ा करके इस तरह से मिला लिया है। ज़रा सा बचा हुआ है वो भी मिक्स कर लेते हैं। तो ये हो गया कंप्लीट। और इसे अच्छी तरह से इस तरह से मिक्स करने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे। और उसके बाद एक प्लेट लेंगे, इसमें डालेंगे थोड़ा सा घी और इसे इस तरह से ग्रीस कर लेंगे। और आधे तिल का पेस्ट हम निकालेंगे इस प्लेट में। आधा इसलिए क्योंकि मैं दो तरह से आज बता रही हूँ आपको गजक बनाना। एक कोई बोर्ड ले लें या फिर प्लेट को भी उल्टा करके आप उस पर बना सकते हैं इसे। एक पॉलीथीन बोर्ड पे रखा और ये बेलन में अच्छी तरह से घी लगा लिया हमने। अब तक हमारा ये तिल का पेस्ट भी हल्का ठंडा हो चुका है, जिसे हम छू सकते हैं। जैसे ही ये ठंडा होगा ये हार्ड होता चला जाएगा, तो इसे हमें गरम-गरम में ही बेल कर रेडी कर लेना है। तो हल्के हल्के हाथों से इसे हम पतला बेल कर रेडी करेंगे इसी तरह से। ये हो गया। अब इस पे हम थोड़ा-थोड़ा सा घी लगाएंगे इस तरह से। घी को लगाकर अब इसे हम रोल करना शुरू करेंगे। तो पॉलीथीन के सहारे इस तरह से उठा उठा कर इसे हम घुमा घुमा कर हल्के हल्के हाथों से रोल करते जाएंगे और ये बहुत ही आसानी से रोल हो गया। तो इस तरह से हमें रोल कर लेना है इसे और गरम में ही इसे हम काट कर रेडी कर लेंगे। तो इस तरह से हमने इसके पीसेस भी बना लिए और इसे किसी प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम दूसरे पेस्ट को भी जो बचा हुआ है उसे भी हम रेडी कर लेते हैं। तो इस पेस्ट को भी हमने निकाल लिया, इसका लोई बना लिया और इसे हम पतला नहीं बेलेंगे बल्कि इसे हमें मोटा ही रखना है थोड़ा सा। तो इस तरह से हमने हल्का मोटा ही इसे बेल लिया और इसके अपने पसंद के अनुसार इस तरह से कोई भी आकार दे दें।
कट कर लें इस तरह से बेलने के बाद। अब इसे हम आधे से पौन घंटे तक के लिए छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। 45 मिनट हो चुके हैं और ये पूरी तरह से ठंडा हो गया है और अच्छी तरह से जम गया है। ये देखिए, एक प्लेट में हम निकाल कर रख लेंगे। मैं आपको एक तोड़ कर भी दिखाती हूँ आपको कि कैसा बना है हमारा गजक। ये देखिए ये देखिए, बहुत ही खास्ता और बहुत ही अच्छा गजक बना है ये। हम्म, बहुत ही टेस्टी है ये। तो इसी तरह से आप भी इस गजक को घर में बनाकर रेडी कर सकते हैं। बहुत ही आसान है ये और बहुत ही टेस्टी भी। ये देखिए, मैंने थोड़े से गजक और भी बनाए थे जो थोड़े से बचे हुए हैं। बहुत ही टेस्टी गजक है, तो मुझे लगा कि आपके साथ ज़रूर ये शेयर करना चाहिए। आपको बहुत पसंद आएगा। सच में आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आप हैरान रह जाएंगे कि इतना अच्छा गजक घर में। इस तिल और मिल्क पाउडर से बने हुए गजक की रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें, ज़रूर बनाएं आप इसे और मुझे बताएं कि कैसा बना आपका ये गजक। ये जानकर मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मेरी रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है, आपके काम आती है। ऐसे कमेंट से हौसला काफ़ी बढ़ जाता है और लगता है मुझे कि और भी कई नए तरह का डिशेस बनाऊं और आप तक पहुंचाऊं। तो इसी तरह से अपना प्यार बनाए रखें, कमेंट्स करते रहें। अगर आज की भी रेसिपी हमेशा की तरह अच्छी लगे तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।